सबक तो तूने बहुत दे दिया ऐ ज़िंदगी, अब लोगों को पहचानने का हुनर भी दे दे। दोस्तों, ये लाइन जो दो लाइन मैं बोला हूँ, ये शेयर मार्केट से जुड़ा हुआ है, क्योंकि शेयर स्टॉक को पहचानने के जिसको हुनर हो गया और वो स्टॉक कब लेना है, कब खरीदना है और कब बेचना है, और वो भी सवा नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे के बीच में अगर मुझे प्लानिंग कर लिए कल कि हमें कल ये स्टॉक को बेचना है, तो दोस्तों कब बेचेंगे? अगर प्लानिंग करिए कि ये स्टॉक को बहुत एक सप्ताह से उसको आते देखते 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 कि सोच लिए कि आज हमको बुधवार को ये स्टॉक खरीदना है, कब खरीदेंगे? या बुधवार को हमको बेचना है, सेल करना है, तो कब सेल करेंगे? आज ये दोनों स्ट्रेटेजी हम इस वीडियो में आपको ज़रूर बताएंगे। और ये जान लीजिए, मुंह जबानी ध्यान से सुनिए, और नहीं समझ में आता है तो स्क्रिप्ट करके एक दो बार, चार बार, दस बार देखिए। दोस्तों, अगर ज़िंदगी में सफल होना है, शेयर मार्केट में पैसा कमाना है, तो हमारा दस वीडियो रोज़ देख लीजिए। तीन महीना में तीन सौ वीडियो देख लीजिए, तीतरी के तीन महीना आप देख लीजिए दस दस वीडियो, बस आपका काम हो गया जी, हंड्रेड परसेंट। तो आज बता देते हैं कि अगर आपका प्लानिंग है कि हमें कोई भी दिन आप भी एनालिसिस कर ले कि स्टॉक रखे हैं, तो सेल करने का जो सही समय है उसका एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। क्या होता है दोस्त कि कोई कोई स्टॉक क्या होता है कि सुबह आपको नौ बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर बीस मिनट से वो ऊपर जाएगा और उसके बाद बेच के निकल गए, उसके बाद वो दिन भर में पता नहीं वो और जितना में खुला था उससे और दस परसेंट नीचे चला गया। ये कैसे पहचानेंगे? तब तो हो गया छुट्टी। तो इसका कोई टाइम नहीं है ऐसे स्टॉक का। कोई स्टॉक होता है कि नौ बजकर पंद्रह मिनट में वो नी ऊपर खुला और वो आप सोच रहे हैं चार रुपया बढ़ा, बेच दिए, छः रुपया हो गया, बेच दिए कुछ लोग, कुछ लोग इंतजार किए सात रुपया, और शाम होते होते बीस रुपया, मतलब कि बीस परसेंट का अपर सर्किट लगा। ऐसे स्टॉक कैसे पहचानेंगे? बहुत ही आसान और सिंपल, साधारण, पूरा फुल हिंदी में जान लीजिए कि ऐसे स्टॉक को पहचानना बच्चों का खेल है जी, बच्चों का खेल है। हमारा पिछला वीडियो, बहुत सारे वीडियो हैं, आप जाकर उसमें देखिए, देखना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ना पड़ता है। इसलिए मैंने दो लाइन जो पहले जो सेंटेंस बोले, दोहा बोले, कविता, वो कविता नहीं आपके लिए था। इसलिए आप पहचानिए लोगों को, और हमें तो पहचान करना अच्छी तरह आ गया लोगों को और शेयर को भी। इसलिए हम उन लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं जो सीखने के लिए तैयार हैं, उनके लिए नहीं है जो तिस्मार खां हैं। अगर पहली बार आए Intraday Tech Mumbai पे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर लगता है कि सब्सक्राइब करना चाहिए तो लाल वाला, हमने कम मना किया, करेंगे आपका प्रॉफिट होगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।